टू एजुकेशन एक्ट में, शिक्षा का अधिकार अधिनियम में बच्चों के लिए भी, विद्यार्थियों के लिए भी समय तय है कि आप उनको कितने देर तक पढ़ा सकते हैं। bihar के अंदर ऐसा कौन सा चीज़ हो गया कि bihar के जो कॉलेज के प्रोफेसर हैं वो किसी संगठन से, किसी पार्टी से या किसी छात्र शिक्षक संगठन से नहीं जुड़ सकते हैं?
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अभिजीत सिंह। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के लेकर आज वामपंथी के द्वारा एक बैठक बुलाई गई और तमाम जो नेता हैं वहां पर मौजूद रहे हैं। और वहीं बात करें तो जो भाकपा माले के विधायक हैं sandeep sourav, वो भी मौजूद थे। क्या कुछ रणनीति आपने बनाया kk pathak के?
<clears throat> देखिए, तीन पार्टियों की आज बैठक थी और बीच में राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय महासचिव वो भी आए थे। इसमें बातचीत में हम लोगों ने यही तय किया है कि अभी शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के माध्यम से हाल के दिनों में जितने सर्कुलर आ रहे हैं उसका पूरा चरित्र जो है वो गैर संवैधानिक है। ये कहा जा रहा है कि स्कूल जो है वो नौ बजे से पाँच बजे तक चलेगा, तो नौ बजे से पाँच बजे तक आप स्कूल चलाने के लिए बात कह रहे हैं, तो ये सिर्फ टीचर्स के खिलाफ नहीं है, बल्कि राइट टू एजुकेशन एक्ट में, शिक्षा का अधिकार अधिनियम में बच्चों के लिए भी, विद्यार्थियों के लिए भी समय तय है कि आप उनको कितने देर तक पढ़ा सकते हैं। तो उससे ज़्यादा क्रॉस करेंगे तो उनके भी अधिकार का हनन है। आप कह रहे हैं कि शिक्षक जो हैं उनको गर्मी की छुट्टी में प्रतिदिन स्कूल जाना पड़ेगा, क्यों जाना पड़ेगा? कोई कारण नहीं है, तब भी आप कह रहे हैं कि जाना पड़ेगा। देश के संविधान का आर्टिकल नाइनटीन वन सी ये कह रहा है कि हर नागरिक संगठित हो सकता है, ऑर्गेनाइज हो सकता है। आपने फरमान जारी कर दिया कि कोई शिक्षक संगठन से अगर कोई जुड़ेगा शिक्षक तो उनके ऊपर हम कार्रवाई कर देंगे। इतना ही नहीं, आपने यूनिवर्सिटी के टीचर्स के लिए भी कह दिया, विश्वविद्यालय में जो शिक्षक हैं, जो कॉलेज में शिक्षक हैं, उनको कह दिया कि किसी संगठन से नहीं जुड़ना है। तो आप बताइए कि जैसे तमाम पार्टियों के राष्ट्रीय प्रवक्ता जो हैं वो अलग-अलग विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हैं, राष्ट्रीय जनता दल में ही राज्यसभा सांसद हैं मनोज झा, अनवर पाशा जेएनयू के हमारे प्रोफेसर थे जब हम लोग छात्र थे वहाँ पे, वो राजद के प्रवक्ता हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। तो bihar के अंदर ऐसा कौन सा चीज़ हो गया कि bihar के जो कॉलेज के प्रोफेसर हैं वो किसी संगठन से, किसी पार्टी से या किसी छात्र शिक्षक संगठन से नहीं जुड़ सकते हैं? तो ये सरासर लोकतंत्र विरोधी फरमान है और ये फरमान का जो सिलसिला शिक्षा विभाग में चला है इसको लेकर के विस्तृत तरीके से बातचीत हुई है। यहाँ तक कि सीपीआई के एक एमएलसी हैं संजय कुमार सिंह जी, उनके ऊपर एम्फेसाइज करके ये लिखते हुए कि संजय कुमार सिंह जो सदस्य विधान परिषद हैं उनका जो है वो पेंशन रोक दिया गया है। तो पेंशन रोकना तो पहले से ही सुप्रीम कोर्ट ने रोक रखा है कि भाई पेंशन आप किसी को किसी हालत में किसी का रोक नहीं सकते हैं, आपने रोक दिया और एक एमएलसी का रोक दिया।
तो ये तो विशेषाधिकार का उनका हनन भी है। तो इसलिए इन तमाम मामलों को लेकर के हम लोग सरकार से मिलेंगे और कोशिश करेंगे कि इस पर तत्काल इस तरह के फरमान वापस लिए जाएं और उसके बाद हम लोग माननीय मुख्यमंत्री महोदय से भी मिलेंगे।
लेकिन आप लोग kk pathak पर सवाल खड़े कर रहे हैं, लेकिन सरकार के द्वारा उनका तारीफ किया जाता है। नीतीश कुमार ने कई बार तारीफ की है, जदयू ने कहा, जदयू के द्वारा कहा जा रहा है कि वो अच्छे काम कर रहे हैं, लेकिन आप उस पर सवाल खड़े,
नहीं नहीं, क्या अच्छे काम कर रहे हैं? क्या शिक्षकों के
वो तो बोल रहे हैं कि आप संगठन बनाने की बात करते हैं तो संगठन तो कई हैं, आप उनसे आप अपना बात रखिए। टीचर जो जैसे शिक्षा विभाग से एमएलसी आते हैं उनसे आप अपना बात कर सकते हैं, तो संगठन क्या बनाना है इसमें?
क्यों नहीं बनाना है?
रजिस्टर्ड संगठन से आप कर सकते हैं।
क्यों रजिस्टर्ड संगठन चाहिए? क्यों कहीं देश के संविधान में लिखा हुआ है कि जो रजिस्टर्ड संगठन नहीं वो संगठन नहीं है? ये तो कहीं कुछ लिखा नहीं है ना। लोकतंत्र को और जहां ब्रॉडर करना चाहिए, विस्तृत करना चाहिए। महागठबंधन जब केंद्र की मोदी सरकार के लोकतंत्र विरोधी रवैये के खिलाफ ही महागठबंधन बना हुआ है, उसकी जब सरकार होगी तो वहाँ पे रजिस्टर और गैर रजिस्टर का मामला कहाँ से आ गया? तमाम छात्र संगठन देश के अंदर जो हैं वो रजिस्टर्ड नहीं है, तो क्या वो यूनिवर्सिटी में चुनाव नहीं लड़ते हैं? यूनिवर्सिटी के प्रशासन से वो बात नहीं करते हैं? तो रजिस्टर और न रजिस्टर होना ये कोई मतलब ही नहीं है। bihar प्राथमिक शिक्षक संघ गोप गुट ये तो रजिस्टर्ड है, लेकिन गोप गुट के तमाम सदस्यों के ऊपर कार्रवाई हुई है। आप सरकार ने गलत फैसला, अच्छा देखिए आप, मतलब अपर मुख्य सचिव को ये नहीं पता है कि bihar में डेमोग्राफी कैसे चल रहा है। एक ही गांव है, उसमें हिंदू भी है, मुसलमान भी है। उस गांव का जो स्कूल होगा उसमें हिंदू बच्चे भी पढ़ रहे हैं, मुसलमान बच्चे भी पढ़ रहे हैं, मुस्लिम बहुल इलाका जो है वहाँ पे हिंदू टीचर भी हैं। तो आपने क्या किया कि कैलेंडर दोनों का अलग अलग कर दिया। हिंदू स्कूल का कैलेंडर ये है, मुस्लिम स्कूल का कैलेंडर ये है। अब जो स्कूल छठ पूजा अगर आया और उस स्कूल में मुस्लिम बच्चे ज़्यादा हैं और लेकिन कुछ टीचर जो हैं वो हिंदू भी है, तो उसमें छठ की छुट्टी नहीं होगी, इधर ईद की छुट्टी नहीं होगी। तो ऐसे तो कभी हुआ नहीं था। एक कैलेंडर होता था जिसमें छठ की भी छुट्टी थी, ईद की भी छुट्टी थी, ईद में हिंदुओं के लिए भी छुट्टी थी, मुसलमानों के लिए भी छुट्टी थी। तो ऐसे टारगेट करके आपने तो कभी किया नहीं था। लेकिन kk pathak ने जो फरमान लाया है जिसमें आपने दोनों कैलेंडर को सांप्रदायिक तरीके से अलग कर दिया, इसके चलते कितना कियोस मचा हुआ, कितनी हास्यास्पद स्थिति बनी हुई है। तो सरकार की आलोचना करने का विपक्ष को जब कोई मौका नहीं था, bihar में आर्थिक सर्वे हुआ, उसका रिपोर्ट आया, उसके आधार पर आरक्षण बढ़ा। उसके बाद हमने देखा कि सरकार ने घोषणा किया कि चौरानवे हज़ार गरीब लोग, चौरानवे लाख गरीब लोगों को दो दो लाख रुपए हम देंगे। फिर लाखों की संख्या में बहालियाँ हुई, अभी बहाली होनी जा रही है। तो सरकार के प्रति एक अच्छा माहौल जब बन रहा है, वैसे में इस तरह की चीज़ों को ला करके bihar में पाँच लाख से ज़्यादा शिक्षक हैं, चार लाख से ज़्यादा पहले नियोजित शिक्षक थे, एक लाख के आसपास अभी बीपीएससी से बहाल हुए। तो इन सारे शिक्षकों के भीतर सरकार के खिलाफ आक्रोश कौन पैदा करवा रहा है?
क्या मंशा से इस तरह की चीज़ें हो रही है? ये सब सरकार को देखना चाहिए और इस पर त्वरित कार्रवाई करते हुए इन तमाम फरमानों को वापस लेना चाहिए और जिसके एजेंडे से ये सब हो रहा है, जिसके कहने से ये सब हो रहा है, उस व्यक्ति के ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए।
लेकिन सरकार के तो वो आई I S हैं, kk pathak तो सरकार के I S है, सरकार के आ, सरकार के द्वारा उनको निर्णय लिया ले रहे हैं वो।
अरे तो सरकार के आईएएस, सरकार के आईएएस पे कार्रवाई नहीं होती है। सरकार के आईएएस जो हैं वो संविधान और लोकतंत्र से ऊपर हैं।
तो kk pathak अपने मनमानी कर रहे हैं, सरकार के बिना पूछे हुए कर रहे हैं।
ये मैं कह रहा हूं कि सरकार का कोई अगर आईएएस है तो वो भी संविधान से बंधा हुआ है, तो वो जो फरमान जारी करेगा वो एक संवैधानिक दायरे में करेगा, उसके भीतर ही तो आपकी आज़ादी है, आपका पावर है। संविधान से ज़्यादा तो आपका पावर नहीं है।
लेकिन लेकिन के, हम मेरा सवाल है कि kk pathak अपने मन से निर्णय ले रहे हैं, वो क्या सरकार सब नहीं पूछ रहे हैं?
नहीं, वो तो मैं कह रहा हूँ ये सब सरकार की मर्जी से हो रहा है या नहीं भी हो रहा है तो सरकार के संज्ञान में तो एटलीस्ट है।
हाँ।
हम नहीं कह रहे हैं कि जो भी फरमान आ रहे हैं उन सबको लेकर के kk pathak ने जाकर के माननीय उप मुख्यमंत्री से साइन करवा लिया कि इस पर साइन कीजिए, हम लाने जा रहे हैं। वो तो शिक्षा मंत्री तक से नहीं पूछ रहे हैं। शिक्षा मंत्री से जब आप ही लोग मीडिया के साथ ही गए थे, आप लोगों ने कहा कि छुट्टियों में इतनी बड़ी कटौती हो रही है, तो उन्होंने कहा हमें नहीं पता है, हमसे पूछा नहीं गया। तो जब शिक्षा मंत्री से ही वो बात नहीं कर रहे हैं तो किससे बात कर रहे हैं? तो कई सारे फैसले हो सकता है कि सरकार के मर्जी से हो, लेकिन अधिकांश फैसले ये अपने तरीके से, मनमाने तरीके से ले रहा है। इनको लग रहा है कि मुख्यमंत्री महोदय का इनके ऊपर हाथ है तो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन आप कुछ भी कर सकते हैं लेकिन संविधान का उल्लंघन नहीं कर सकते हैं।
तो क्या आप सरकार पास एविडेंस सारा रख लिए हैं kk pathak के खिलाफ?
अगर संविधान का उल्लंघन हो रहा है,
वो अब जो आप सरकार पास है
एविडेंस का क्या मतलब इसमें? एविडेंस की कमी है क्या?
मतलब जो जो
एमएलसी संजय कुमार सिंह पे कार्रवाई का नोटिस पब्लिक में नहीं है? क्या छुट्टियों में कटौती का नोटिस पब्लिक में नहीं है? क्या bihar में सौ से ज़्यादा लोगों को छुट्टियों की आलोचना में अपना Facebook पर या Twitter पर या व्हाट्सएप स्टेटस में लगाने के चलते उनके ऊपर कार्रवाई हो रही है? ये सरकार के संज्ञान में नहीं है। हम सब चीज़ का बना रहे हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें पहले से ही मार्केट में है, सोशल मीडिया में घूम रही हैं, तो सब चीज़ सार्वजनिक हटाइए।
तो kk pathak पर क्या कार्रवाई करने की मांग कर रहे हैं आप? क्या चाह रहे हैं कि
ऐसे ऐसा व्यक्ति शिक्षा विभाग जैसा लोकतांत्रिक विभाग नहीं चला सकता।
उनको हटाने के सीधे?
एकदम हटाना चाहिए भाई, हटाना चाहिए। सरकार इन नीतियों को वापस ले और जिसके चलते ये कियोटिक स्थिति पैदा हुआ है उसके ऊपर कार्रवाई करे।
तो क्या कुछ करे थे भाकपा माले के विधायक sandeep sourav, आपने सुना। इस तमाम खबरों को News4Nation के साथ नमस्कार।